हुआ दोस्तों कैसे हैं आप सब आयो बहुत अच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छा हूँ आज एक नया ब्लोग बनाने जा रहा हूँ जिसमें मैं मेरे साले का जनम दिन बनाने जा रहा हूँ और यह उसके लिए सर्प्राइज है हम यहां से मैं मेरी बाइफ और मेरी दिदी आज यहां से जा रहे हैं पास में यहां से लगबा 20 क्रो मिटर दूर मेरा सस्राल है वहाँ पर जैसे तो हर्याना है लेकिन यहां में का लिए गाड़ी में बैठने के बाद अभी वाइफ और दीदी आने वाला है वो गाड़ी में डिखेंगे तब मैं निकलूंगा कि निकलता हूं उसके बाद रखाण करने के बाद जब निकलूंगा जब कंट्यूनू करता हूं कर दो कर दो अब हम मेरे सेसराल में पहुंच चुगे हैं जिसका नाम है बावनवास जो की आई एस नगरी है और रस्ता भी बहुत अच्छा है यहां पिलाद क्योंकि पानी के चक्कर में रस्ता थोड़ा खराव है आई एस नगरी इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहां ज्यादातर लोग आई एस बने हैं एक ही गावँ में बहुत छोटा गावँ में जन्सेंक्या भी ज्यादा नहीं है लेकिन फिर भी हैं बहुत सारे लोग आई एस हैं प्रशास इसके बाद गंडिनी कर देखाता हूं अभी इससे क्या मतलब थोड़ा सीधा चड़ना पड़ता है मज़े आते हैं में आपको लेकर चलूगा मज़े आने वाल है हमारे साले साब आ चुके हैं बड़े बोई यह देखिए कितनी उच्छाई पर घर है हमें बहुत उच्छा चलना पड़ता है मज़े आते लेकिन आपको बहुत उचा है हμέरे पहले कहरे बहुत पहले के इसलिए फट उचे हैं हाँ हाँ हो देखिए इता उपर हमारा घर है इस पार में से जा रहे हैं इतना ऊपर मज़ा आने माला है बाड़े सेलिब्रेशन होने बाला है सालेखा है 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 यह भाई सांसी फुल गई यार यह हम पहुंच चुके हमारा गर यह क्या बहुत पुराने समय का बना हुआ है बहुत पुराने टाइप में यह मेरे सस्राल का घर है हमारा उपर बहुत उपर है यहां पर क्या बहुत पुराने घर बने हुए तो बहुत उपर क्या कता है मलें यसे पाहट चड़के होतार अगर इस तरीके और कितना खतरणाक सीन है उपर हमारे घर की छत पूर बहुत ऊपर घर है और बहुत की लिए बहुत मज़ा आने वाला और अब भी celebration का मज़ा भी आने वाला है खाने में भी और केक में भी ऐसे लिए अभी आपको ब्यू दिखा रहा हूं यहां का पूरा अब देखना है क्या खादर ना गोजा डिखा है वाइसा पूर नी जाए हम इतनी कदर ना गवाया जैसे अपन कोई हमाल है या पर कोई और दूसरे जगे जाते हैं यह को तो रिकी फोलो जिक्ता है करां ऐसान में यहादा. दरहा जारा कीछीरा भी दिखा, तो का दिखता च्यीऄ मंगें अट. मेरे में लोगें काली घटा आंच को पैंकर में के बारे सोब करेंगे बाली है यहादild आपको यह दिखाता हम आपको यह हैरी ठेज है मतलब बहुत पुरानी अवेली टाइप में बना हुआ है और अब आपको बहुत नीचे जाके बताता हूं अब उपर से दिखा देता हूं आपको देखाता हूं इधर के इससे और भी है इससे पुराने मकान बहुत पुराने टाइप में बना हुआ है इस दिखेए बेसे अब कुछ खंडर पराई सब्सक्राइप में बना हुआ है आप इस बरसा तेज तुछ फुशां देखे गया है देखिए पूरा उपर का सट है गया है और यह हमारा घर बना हुआ है अभी पूरा टाइप में है इसलिए इसको नया बनाने की कोशिश भी नहीं करते हैं अंदर गुफा सी यह वहाँ नहीं लेकर जाओं आपको मैं अंदर गुफा सी यह पूरा लंबा और यह हमारा घर है अभी घर इसको इसलिए हम नया बनाने कोशिश नहीं कर रहे हैं क्योंकि यह थोड़ा सा भी अगर इसमें हमने मरमत कराने कोशिश करी तो यह भोरा बहे जाएगा जैसा अभी यह ले गया लबा पहले की कलाकाड़ी देख सकते हैं कैसे बनाये जाते हैं देखिए बिना उसके यह कितने अच्छे तरीके से रोके हुए है इसलिए मुझे मेरे सेस्वराल में थोड़ा अच्छा इंड्रेस्ट भी आता है क्योंकि बहुत सारी ऐसी जगें हैं देखने को मिलती है फिलाल अभी हम सेलिवेशन के त्यारी कर रहे हैं लेकिन बारिश का मोसन थोड़ा सही हो जाए फिर उसके बार सेलिवेशन करते हैं इसलिए मेरे सेलिवेशन करते हैं इसलिए मेरे सेलिवेशन करते हैं अब मैं घर पहुंच चुका हूं बीच में थोड़ी बारिश ज्यादा थी इसलिए मैं आपको कंट्यूने नहीं कर पाया लेकिन इस सेलिवेशन में मेरे सचराल तरब के सचराल पक्षकी तरब से तना अच्छा सेलिवेशन था साले का जनम दिन था अच्छी तरह से जनम दिन मनाया में आप बहुत बहुत अच्छा लगाओगा बहुत मज़े आयोंगे तो बड़ी तरीके से बिदाय किये करते हैं मतलब हमारे समाज में एक रीधी रिवाज या फिस राजिस्तान में रिवांस के सकते हैं कि जमाई जब भी भी आया का घर पर उसको तिलग लगा करके मतलब जो भी है मतलब जमाई को कुछ दे करके नारेल वारेल दे करके इस तरीके से बिदा करते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से बिदा किया उन्होंने सासुझी ने और बहुत ही मज़ा आया बहुत ही एंजॉय किया थोड़ा बारिश हो गये था इसलिए हमें रात होगी थी लेट निकलना कोई भी यही आपको कमी लगती है तो मुझे जरूर बताएं ताकि मैं उसको सुधार सकूँ आपका सपोर्ट मुझे बहुत जरूरी है इसलिए आप लोग सपोर्ट करें और मैं जिससे और भी अच्छे वीडियो बना सकूँ ठीके दोस्तों मिलते हैं अगले ब्लोग में तब तक के लिए अपना ध्यान रखें सेफ रहिए अच्छे से रहिए बाई